चलिए नेक्स्ट अपने बात करें, <clears throat> अगली जो फ्रूट क्रॉप है वो है गुआवा यानी अमरूद। <clears throat> गुआवा या अमरूद की बात करें तो इसको अपने एप्पल ऑफ ट्रॉपिक्स, उष्ण का सेब कहते हैं। ये तो क्लासिफिकेशन में भी बात कर चुके थे। इसके अलावा इसको मास फ्रूट भी कहा जाता है, पुअर मैन एप्पल भी कहा जाता है। और पैक्टिन का बहुत बढ़िया सोर्स होता है और जेली सबसे बेहतरीन बनती है। पैक्टिन का बहुत बढ़िया सोर्स होता है और जेली है वो बहुत बेहतरीन बनती है। ठीक है, चलिए अब अपने इसके जनरल इंट्रोडक्शन में चलते हैं। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले बॉटनिकल क्लासिफिकेशन। बॉटनिकल नेम क्या है इसका? सीडियम गुआवा जावा। फैमिली कौन सी है इसकी? मिर्टेसी। और मिर्टेसी और किसकी फैमिली है? जामुन की भी है और इसके अलावा लौंग की भी है, क्लोव की भी है ना, मिर्टेसी जो फैमिली होती है। उसके अलावा मिर्टेसी फैमिली से और कौन सा एग्रोफॉरेस्ट्री जो प्लांट है वो बिलोंग करता है, बताइए भी। ऐसा कौन सा जो एग्रोफॉरेस्ट्री में आ, प्लांट है जो बिलोंग करता है, जिसको आप सोशल फॉरेस्ट्री में या फिर नहरों के किनारे वगैरह लगाया करते थे, आजकल नहीं लगाना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये इकोलॉजी के लिए थ्रेट होता है। यूकोलिप्टिस है ना, यूकोलिप्टिस भी कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? मिर्टेसी फैमिली से, जिसको आप सफेदा बोलते हैं। <clears throat> उसके अलावा ओरिजिन की बात करें तो इसका जो ओरिजिन है वो है मैक्सिको। मैक्सिको बोले तो ट्रॉपिकल अमेरिका, ट्रॉपिकल अमेरिका बोले तो उष्ण अमेरिका है ना। Chromosome number two N equal to twenty two होते हैं, गुणसूत्र संख्या बाईस होती है। टाइप ऑफ फ्रूट है वो कैसा होता है? बेरी होता है। लेकिन अगर एडिबल पार्ट की बात करें तो थैलेमस एंड पेरिकार्प होता है। थैलेमस जैसे हमने पीछे क्लासिफिकेशन में बात की थी, ये वाला भाग होता है थैलेमस और अंदर वाला भाग होगा पूरा, वो कौन सा होगा? पेरिकार्प। तो इसमें थैलेमस और पेरिकार्प है वो खाया जाता है। इनफ्लोरेसेंस की बात करें तो यानी पुष्पक्रम की बात करें तो सॉलिटरी देखने को मिलता है। और जो अमरूद है उसमें जो खुशबू आती है, एरोमा है, उसका जो कारण होता है वो बी क्रायोफिलिन होता है। तो बी क्रायोफिलिन के कारण अमरूद में खुशबू देखने को मिलती है। और अमरूद का जो रेड कलर होता है, आजकल आपने देखा होगा बहुत सारी रेड फ्लैश वेराइटी आने लगी है। बहुत सारी जो रेड फ्लैश वेराइटियां हैं वो गुआवा के अंदर देखने को मिलती है। और इनके अंदर जो रेड कलर होता है वो लाइकोपिन के कारण होता है। चलें नेक्स्ट अपने यहां पे अपने कुछ बात करें तो कुछ गुआवा है जिनको यहां पर उनके करेक्टर के साथ दिया हुआ है। अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की कोई कंपटीशन देते हो तो वहां पर इनके पूछे जाने के चांसेस बहुत रेयर है, नहीं पूछे जाएंगे। नहीं याद रख लो, नहीं याद रखोगे तो काम चलेगा। जैसे ब्राजीलियन या गुआनिया गुआवा, सीडियम गुआनेंसिस, छोटा फ्रूट होता है, पुअर क्वालिटी का होता है। आप एग्रीकल्चर जनरल एग्जाम दे रहे हैं कोई सा भी, बैंकिंग वगैरह का, टीजीटी PGT, तो इनमें ये नहीं पूछे जाएंगे। एक होता है स्ट्रॉबेरी या केटलिया गुआवा, जिसको आप सीडियम केटेलियम बोलते हैं।
एक होता है कोस्ट्रिका या चाइना गुआवा, जिसको आप सीडियम फेडरिची सीलियम बोलते हैं, जो एक रूट स्टॉक के काम में आता है। फ्रेडरी चेस्टेलिनियम बोलते हैं इसको। ये ड्वार्फ रूट स्टॉक के काम आता है। इसमें नेमेटोड भी नहीं लगता है, विल्ट भी नहीं लगता है। ये काफी प्रचलित है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। जो सीडियम फ्रेडरिचिस्टिलियम जो होता है ये ड्वार्फ रूट स्टॉक के रूप में, बोने मूलवृंत के रूप में नेमेटोड के रेसिस्टेंट होता है और विल्ट रेसिस्टेंट होता है। ड्वार्फ रूट स्टॉक में काम में लेते हैं और इसमें नेमेटोड और विल्ट है वो नहीं लगता है। इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा इसको रूट स्टॉक के रूप में काम में लिया जाता है। उसके अलावा गुसारो गुआवा है, सीडियम मोले बोलते हैं इसको, याद रखने की जरूरत नहीं है। माउंटेन गुआवा, सीडियम माउंटेनियम, याद रखने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा और भी कुछ जाति है यहां पर आपको सीडियम की देखने को मिलती है। सीडियम कोजेविलस, ये विटामिन सी कंटेंट बहुत ज्यादा रखता है, हाई विटामिन सी का सोर्स है। मान लो कि हमें बायोफोर्टिफिकेशन करना है किसी वैरायटी का, यानी उसमें विटामिन सी का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाना है, तो आप क्या करेंगे, सीडियम कोजवेलिस जो है उसको आप ब्रीडिंग सोर्स के रूप में काम में ले सकते हैं। एक है सीडियम पोमीफेरम, जो सीडियम पोमीफेरम होता है इसको आपको याद रखना है, क्योंकि इसमें जो गुआवा होते हैं, अमरूद होते हैं, वो एप्पल शेप्ड होते हैं ना, एप्पल की तरह दिखने वाले होते हैं। और जो सीडियम पायरीफोरम होता है, इसके जो अमरूद होते हैं वो नाशपाती शेप में देखने को मिलते हैं, यानी पियर शेप देखने को मिलते हैं। वैसे आपको पता है तो गुआवा विटामिन सी का बढ़िया सोर्स होता है। जैसे मैं बात करूं कि सबसे ज्यादा विटामिन सी तो बारबंडस चेरी में कितनी देखने को मिलती है, 1400 से 1600 मिलीग्राम पर 100 ग्राम के आसपास देखने को मिलती है बारबंडस चेरी में। दूसरे नंबर पे आपको देखने को मिलती है आंवला में 600 मिली, 600 ग्राम नहीं भाई, 600 मिलीग्राम पर 100 ग्राम पर देखने को मिलती है आंवला में। लेकिन जाहिर सी बात है कि आप बारबंडस चेरी खाते कहां पे, कहां देखने को मिलती है आपको, आंवला है वो हम ज्यादा खा नहीं पाते हैं। उसके बाद तीसरा जो सबसे बड़ा सोर्स है वो कौन सा है, गुआवा है, अमरूद है। अमरूद में 299 मिलीग्राम, 299 मिलीग्राम पर 100 ग्राम है वो विटामिन सी देखने को मिलती है। यानी आपको इजिली विटामिन सी लेनी है तो गुआवा से बढ़िया कोई सोर्स नहीं होगा, अमरूद से बढ़िया कोई सोर्स नहीं होगा, क्योंकि इसमें विटामिन सी जो है वो अच्छे खासे कंटेंट्स के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट चलते हैं अपने आ, और इसके जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में। तो नेक्स्ट इंट्रोडक्शन के अगर हम बात करें कि इसका जो रेड फ्लैश होता है वो तो लाइकोपिन के कारण होता है, और सिर्फ लाइकोपिन ही रेस्पॉन्सिबल है तो सिंगल डोमिनेंट जीन के कारण होता है। जो अमरूद है उसमें, क्योंकि आजकल पिंक फ्लैश वेराइटियां काफी चल रही है, तो ये जो पिंक फ्लैश है यानी रेड कलर वाली वेराइटियां हैं, ये सिंगल डोमिनेंट जीन की वजह से अपना रेड कलर है वो दर्शाती है।
उसके अलावा हम बात करें कि हमें अगर बेस्ट क्वालिटी का गुआवा प्रोड्यूस करना है, सबसे बेहतरीन क्वालिटी का गुआवा प्रोड्यूस कर रहा है, तो हमें जो जनरली विंटर सीजन वाली जो बहार होती है वो लेनी चाहिए। विंटर सीजन वाली जो बहार होती है, वैसे पीछे मैंने बहार ट्रीटमेंट आपको बताया है, तो विंटर सीजन वाली जो बहार होती है वो सबसे बढ़िया होती है, उसमें बेस्ट क्वालिटी का आपको गुआवा मिलता है। अब विंटर सीजन वाली बहार कौन सी होती है, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। जो जनरली हस्त बहार होती है, जिसकी फ्लावरिंग विंटर के अंदर आती है और जिसकी फ्रूटिंग जो है वो जनरली कब आती है, मार्च अप्रैल के आसपास आती है। हालांकि इस बहार का प्रोडक्शन सबसे कम होता है, यील्ड सबसे कम होती है, लेकिन क्वालिटी होती है वो सबसे बेहतरीन होती है और इसमें फ्रूट फ्लाई भी नहीं लगती है, इसमें फ्रूट फ्लाई है वो भी नहीं लगती है। ठीक है, जनरली क्या है, फ्रूट फ्लाई होती है जब रात का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से कम होता है तो फ्रूट फ्लाई है वो क्या है, भाग जाती है, एस्केप हो जाती है, है ना। तो जनरली जो विंटर सीजन की बहार होती है, यानी जो हस्ता बहार होती है, उसके फल है वो बेस्ट क्वालिटी के होते हैं और उसमें फ्रूट फ्लाई भी आपको नहीं देखने को मिलती है। इंडिया में गुआवा के जो इंप्रूवमेंट वर्क है, यानी जो इसके सुधार के प्रोग्राम है, वो 1907 में पुणे महाराष्ट्र से स्टार्ट किए गए थे, है ना। और जो गुआवा है लगभग ये समझ लो कि पूरे इंडिया में बाहर इस तरह से सेट की गई है, बाहर मतलब पूरी इस तरह से सेट की गई है कि लगभग पूरे सीजन में आपको फ्लावर देखने, सॉरी फ्रूट देखने को मिलते हैं। आजकल गुआवा के फ्रूट आपको राउंड द ईयर मिलते हैं, सिर्फ मई और जून आपको ऐसा मंथ मिलेगा जिसके अंदर आपको फ्रेश गुआवा है वो मार्केट में अवेलेबल नहीं होते हैं। ठीक है, अगर गुआवा में अनवांटेड मतलब बिना मतलब ही आप ज्यादा हाई डेंसिटी प्लांटिंग कर देते हैं, यानी डेंसिटी ज्यादा रख देते हैं, तो टीएसएस कम हो जाएगा, विटामिन सी कम हो जाएगा और बाकी जो एसिड है उनकी मात्रा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। टीएसएस भी कम हो जाएगा, एस्कॉर्बिक एसिड भी कम हो जाएगा, यानी जो काम की चीज है वो कम हो जाएगी। इसका मतलब क्या है, हाई डेंसिटी प्लांटिंग करने से गुआवा के फ्रूट की क्वालिटी क्या हो जाती है, कमजोर हो जाती है। उसके अलावा हम बात करें तो ये क्या है, एक क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप है। और जनरली अपने बात करें इंडिया के अंदर जो गुआवा आया था वो पुर्तगीज लेके आए थे। कौन लेके आए थे? पुर्तगीज। और सत्रहवीं शताब्दी के शुरुआत में लेके आए थे, सेवनटीन सेंचुरी है उसकी मतलब शुरुआती अवस्था में लेके आए थे। ये तो आप दिमाग में बिठाई लीजिए, जिसका ओरिजिन अमेरिका है उसको भारत में इंट्रोड्यूस किया था वो पुर्तगालियों ने ही इंट्रोड्यूस किया था। जैसे पोटेटो है तो इसको भी पुर्तगालियों ने, और टोमेटो है इसको भी पुर्तगालियों ने, कॉफी है इसको भी पुर्तगालियों ने, और जैसे मक्का है इसको भी पुर्तगालियों ने, और उसके अलावा पपाया है उसको भी पुर्तगालियों ने। अब हम गुआवा की बात कर रहे हैं, अमरूद की, तो इसको भी भारत के अंदर इंट्रोड्यूस करने वाले कौन थे? पुर्तगीज थे। देखो जिनका ओरिजिन अमेरिका है वो इंडिया में इंट्रोड्यूस किसके द्वारा की गई है? पुर्तगीज। टोबैको है इसको भी किसने इंट्रोड्यूस किया था? पुर्तगीज ने इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। तो अमेरिकन ओरिजिनेटेड की जितनी भी क्रॉप है वो इंडिया में पुर्तगीज के द्वारा लाई गई थी सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में। और अमरूद को कब लाया गया था? सत्रहवीं शताब्दी में, यानी सेवनटीन सेंचुरी के अंदर लाया गया था। Semi dwarf root stock for guava is aneuploidy 82। जो एन्यूप्लोइडी 82 है उसको आप पुसा सीरीजन भी बोलते हैं, पुसा सीरीजन, पुसा सीरीजन है ये 2004 में डेवलप किया था। पुसा सीरीजन है ये 2004 में डेवलप किया गया था। इसको एन्यूप्लोइडी 82 भी बोलते हैं। ये गुआवा का आ, मतलब बोना मूल ग्रंथ है, ड्वार्फ रूट स्टॉक है। जनरली इसमें क्रोमोसोम नंबर गुआवा में तो 22 होते हैं, इसमें कितने होते हैं? 2n बराबर 24 होते हैं, यानी इसमें अशुगुणिता यानी जनरली क्या है, एन्यूप्लोइडी है, वो देखने को मिलती है। वैसे ये मेनली इलाहाबाद सफेदा के लिए काम में लेते हैं। किसके लिए काम में लेते हैं? इलाहाबाद सफेदा के लिए ही काम में लिया जाता है। इलाहाबाद सफेदा के साथ ये ड्वार्फिंग इफेक्ट दिखाता है और इलाहाबाद सफेदा में हाई डेंसिटी प्लांटिंग करनी है तो आप पुस्सा सीरीजन या एन्यूप्लोइडी 82 को ले, ज्यादा बेहतरीन रहेगा। और वैसे ही आपको पता है कि गुआवा की सबसे फेमस वेराइटी है वो इलाहाबाद सफेदा है। इंडिया में सबसे ज्यादा गुआवा की अगर कोई वेराइटी या उसके क्लोन लगाए जाते हैं तो इलाहाबाद सफेदा ही लगाई जाती है। गुआवा है वो विटामिन सी का बहुत बढ़िया सोर्स है, ये तो आपको बता ही दिया था। इसके अलावा जो एडिबल फाइबर होते हैं, खाने योग्य रेशे होते हैं, उनका भी बहुत बेहतरीन स्रोत होता है। लगभग ये मान के चलिए कि इसमें एडिबल फाइबर कितना होता है, 6.9% होता है। कितना एडिबल फाइबर एडिबल फाइबर देखने को मिलता है, यानी खाने योग्य जो रेशा है वो कितना देखने को मिलता है, 6.9% है वो आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट अपने बात करें, गुआवा है वो पैक्टिन का बहुत बढ़िया सोर्स है और सबसे बेहतरीन जो जेली बनती है वो गुआवा से बनती है, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है ना। सबसे बेस्ट जो जेली बनेगी वो गुआवा से बनती है क्योंकि पैक्टिन बहुत शानदार होता है, इसलिए सबसे बढ़िया बनती है। उसके अलावा पीछे मैंने आपको जब ऑर्चार्ड प्रैक्टिस करवाया था उसके अंदर बताया था कि महाराष्ट्र के किसान क्या करते हैं, गुआवा के अंदर बेंडिंग की प्रैक्टिस करते हैं। महाराष्ट्र के जो किसान है वो गुआवा के अंदर बेंडिंग की प्रैक्टिस करते हैं, यानी शाखाओं को क्या करते हैं, नीचे झुका देते हैं। और किस लिए झुका देते हैं, आपको बताया था कि अब पत्तियों में जो भोजन बनेगा यानी कार्बोहाइड्रेट बनेगा वो क्या है, ऊपर नहीं चढ़ पाएगा। अगर नॉर्मल क्या है शाखा ऐसे होती तो इसमें जो भोजन होता यानी जो कार्बोहाइड्रेट बनता वो सीधा रूट में जाता। जाहिर सी बात है फूड कहाँ स्टोर होता है, रूट में स्टोर होता है। लेकिन हम इसको बेंड कर देंगे तो क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट नीचे नहीं जाएगा। इस वजह से आगे का जो पोर्शन होता है इसके अंदर सी एन रेशियो बढ़ जाता है और अगर सी एन रेशियो बढ़ जाता है तो प्रोडक्शन ज्यादा मिलता है। तो बेंडिंग की जो प्रैक्टिस है यानी शाखाओं को झुकाने की जो क्रिया है वो कौन करते हैं, वो महाराष्ट्र के किसान करते हैं। और किस उद्देश्य से करते हैं, कार्बन नाइट्रोजन अनुपात बढ़ाने से। उसका परिणाम क्या होता है, फ्रूटिंग होती है वो बेहतरीन देखने को मिलती है।
हम बाहर ट्रीटमेंट अलग से पढ़ चुके हैं स्टूडेंट, उसके अंदर आपको बताया था कि दक्षिणी भारत के किसान है वो कौन सी बाहर से फल लेते हैं, अम्बे बाहर से लेते हैं, उनके लिए बेहतरीन यही रहने वाली है और उसके अलावा दूसरा कोई बढ़िया मतलब बाहर नहीं रहेगा। और नॉर्थ इंडियन जो फार्मर है यानी जो उत्तरी भारत के किसान है वो कौन सी बाहर से फलन लेते हैं, मृग बाहर से क्या है फलन लेते हैं, मृग बाहर से फलन लेते हैं। बाहर ट्रीटमेंट के लिए कौन कौन सी प्रैक्टिस करते हैं, एक तो आपको बताई हुई है पहले से, अब मैं ज्यादा डिटेल से नहीं बताने वाला। एक तो मैंने बताया था कि जो फ्लावरिंग आती है यानी जब ब्लूमिंग होती है यानी पुष्पन होता है, उसके दो महीने पहले आप इरिगेशन क्या है चेक कर देंगे यानी सिंचाई को रोक देंगे। एक तो ये तरीका है। दूसरा मैंने बताया था ईस्ट इंडिया वाले जो फार्मर है, पूर्वी भारत के किसान है, वो विंटरिंग करते हैं। विंटरिंग बताया था ना, रूट कटिंग, तो विंटरिंग से भी क्या करते हैं बाहर ट्रीटमेंट। फटाफट बता देता हूं। जैसे ये स्टेम है और स्टेम के क्या करते हैं, एक मीटर की पेरीफेरी में, एक मीटर की परिधि में पंद्रह से बीस सेंटीमीटर चौड़ी और साठ से सत्तर सेंटीमीटर गहरी नाली खोद लेते हैं। इसमें जो भी रूट आती है उन सबको काट देते हैं। अब रूट डैमेज होगी तो वाटर एब्जॉर्बेशन और न्यूट्रिएंट एब्जॉर्बेशन यानी पानी का अवशोषण, पोषक तत्वों का अवशोषण क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि इस बार जो फ्लावरिंग आनी थी वो नहीं आएगी और कोई फूल आ भी गया तो वो झड़ जाएगा पानी और पोषक तत्वों की कमी से। फिर पंद्रह बीस दिन इसको खुला रखो, धूप लगने दो, उसके बाद इसमें मैन्योर भरो और वापस भर दो। तो ये बाहर का तो ट्रीटमेंट हो गया। अब उन जड़ों से नया जो फुटान होगा वो सीधा कहां पे जाएगा, मैन्योर्स के अंदर जाएगा। अब मैन्योर्स में जाएगा तो अब क्या है, वो अच्छे मैन्योर्स लेगा, तो अब प्लांट्स को न्यूट्रिएंट अच्छे मिलेंगे, तो अगली जो बाहर है उसके फ्रूट है वो बहुत बेहतरीन भी देखने को मिलेंगे। इसे विंटरिंग बोलते हैं। और विंटरिंग है एक आर्टिफिशियल रेस्ट दिलवाना, यानी अमरूद को एक कृत्रिम रूप से आराम दिलवाने की जो क्रिया है उसको हम क्या बोलते हैं, विंटरिंग बोलते हैं। तीसरा मैंने आपको बताया था कि जो इलाहाबाद सफेदा होता है उसके अंदर आप दस परसेंट यूरिया का स्प्रे करके, टेन परसेंट यूरिया का स्प्रे करके भी क्या कर सकते हैं, बाहर उपचार कर सकते हैं। और एल फोर्टी नाइन लखनऊ उनचास है, उसमें ट्वेंटी परसेंट जो यूरिया है उसका स्प्रे करके भी आप क्या कर सकते हैं, बाहर ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और ये आपको पहले डिटेल से बताया हुआ, इसलिए हम ज्यादा डिटेल में यहां डिस्कस नहीं करने वाले हैं। उसके अलावा अमरूद में ज्यादा फ्लावरिंग आ जाती है तो कुछ फ्लावर को ड्रॉप करने के लिए, कुछ फूलों को झाड़ने के लिए हम दो सौ पीपीएम Na का यानी नेप्थलिक एसिटिक एसिड का स्प्रे करते हैं, जिसे हम थिनिंग बोलते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, थिनिंग कहते हैं। चलिए, तो ये हो गया कुछ स्पेशल जो प्रैक्टिस की जाती है। वैसे आपको पता है कि इंडिया के अंदर जो सबसे ज्यादा गुआवा का प्रोडक्शन होता है, अमरूद का उत्पादन होता है, अगर स्टेट में बात करें तो उत्तर प्रदेश में होता है, और रीजन वाइज बात करें north India, east India, south India, तो फिर सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है वो साउथ इंडिया के अंदर होता है, यानी दक्षिणी भारत में होता है। ठीक है, और नेक्स्ट अपने बात करें, ये मैंने बाहर ट्रीटमेंट का आपको बता दिया। अमरूद है वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट का है, उष्ण जलवायु का है, लेकिन ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल सब में लगाया जाता है। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल के अंदर, मतलब सबके अंदर लगाया जाता है, उष्ण व उपोष्ण में लगाया जाता है, लेकिन है ट्रॉपिकल। और मैंने आपको जनरल ट्रिक बताई थी, जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट के ट्री है उनके लिए ये मान के चलो 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास का तापमान होता है वो बेहतरीन होता है। तो गुआवा की वृद्धि के लिए, अमरूद की वृद्धि के लिए सबसे जो बेहतरीन तापमान होता है वो 23 से 25 डिग्री सेल्सियस होता है, 23 टू 25 डिग्री सेल्सियस होता है। जनरली अगर हम बात करें सॉइल की, तो वैसे तो गुआवा थोड़ा हार्डी नेचर का होता है, यानी कठोर प्रकृति का होता है, ठीक है। इसको आप किसी भी प्रकार की जो सॉइल है उसके अंदर लगा सकते हैं, हैवी सॉइल से लेकर लाइट सॉइल के अंदर तक लगा सकते हैं। लेकिन स्वाभाविक है जो सैंडी लोम सॉइल है या रिवर बेसिन सॉइल है, यानी जो नदियों के किनारे की जो मिट्टी है वहां पे सबसे ज्यादा परफॉर्म करता है, है ना। सैंडी लोम नहीं, sorry loamy soil, loamy soil के अंदर और जो रिवर बेसिन होते हैं, नदियों के किनारे की जो मिट्टी होती है उसमें बहुत शानदार परफॉर्म करता है। एक तो लोमी सॉइल में, एक जो मतलब रिवर का बेसिन होता है, नदियों के आसपास का जो इलाका होता है, वहां पे बहुत बेहतरीन परफॉर्म करता है। अब देखो गुआवा, फिग और बेल, यानी अमरूद, अंजीर और बेल ऐसे फल वृक्ष हैं जो एसिडिक सॉइल यानी अम्लीय मृदाओं के लिए और बेसिक सॉइल जो क्षारीय मृदाएं होती है उन दोनों के लिए ही टॉलरेंस दिखाते हैं। एसिडिक सॉइल के लिए भी टॉलरेंस दिखाते हैं और बेसिक सॉइल होती है उसके लिए भी टॉलरेंस दिखाते हैं, यानी लवणीय क्षारीय मृदाओं में भी उग जाते हैं और अम्लीय मृदाओं में उग जाते हैं। कौन कौन सा? गुआवा, फिग और बेल है, इनकी मैं बात कर रहा हूं। इसके लिए सुटेबल पीएच है वो 4.5 टू 8.2 है, यानी 4.5 से 8.2 पीएच पे वेल वेल काम करता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। नेक्स्ट है मिडो ऑर्चार्ड। देखिए मिडो ऑर्चार्ड का मतलब है हाई डेंसिटी ऑर्चार्ड, यानी बहुत अधिक जो सघन ऑर्चार्ड होता है। वैसे पूरे वर्ल्ड में हाई डेंसिटी ऑर्चार्ड है या मिडो ऑर्चार्ड है वो सबसे पहले एप्पल में लगाया गया था, सेब के अंदर लगाया गया था और ये यूरोप के अंदर लगाया गया था। कौन से ईयर में लगाया था बहुत बार आपको बताया हुआ है, बताया भी कौन से टाइम में, लगभग कौन से दशक में लगाया गया था। विश्व में सबसे पहले जो हाई डेंसिटी प्लांटिंग की गई थी, यानी अधिक सघन जो बाग लगाया गया था वो एप्पल में लगाया गया था और कहां लगाया था? खास करके यूरोप के अंदर लगाया गया था। इंडिया में जो हाई डेंसिटी ऑर्चार्ड का सिस्टम था, यूरोप में भी, इंग्लैंड में, बिल्कुल ठीक है। देखो इंडिया के अंदर सबसे पहले जो हाई डेंसिटी ऑर्चार्ड लगाया गया, अधिक सघन जो बाग लगाया गया था वो कहां पे लगाया गया था? CISH लखनऊ में और अमरूद में। तो अमरूद के अंदर जो हाई डेंसिटी प्लांटिंग मेथड है उसको आप मिडो ऑर्चार्ड बोलते हैं। उसको आप क्या बोलते हैं? मिडो ऑर्चार्ड बोलते हैं। देखो पूरे वर्ल्ड में तो सबसे पहले हम बात करें तो एप्पल में हाई डेंसिटी प्लांटिंग स्टार्ट की गई थी 1860 के दशक के आसपास, है ना। 1860 के दशक में इंग्लैंड, यूरोप के अंदर हाई डेंसिटी प्लांटिंग की गई थी। इंडिया में अगर हम बात करें तो इंडिया में सबसे पहले जो हाई डेंसिटी प्लांटिंग है वो किसमें की गई है? गुआवा में, अमरूद में की गई थी। कहां पर की गई थी?
सी I S H में की गई थी, central institute of sub tropical horticulture यानी केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्थान है, लखनऊ उत्तर प्रदेश में की गई थी। और ये जो हाई डेंसिटी प्लांटिंग थी इसे मिडो ऑर्चार्ड सिस्टम कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? मिडो ऑर्चार्ड सिस्टम। तो सबसे पहले मिडो ऑर्चार्ड सिस्टम किसमें आया? गुआवा अमरूद में। कहां पे आया था? सी I S H Lucknow यानी central institute of sub tropical horticulture Lucknow में। और प्लांटिंग डिस्टेंस क्या रखी गई थी इसमें? दो इंटू एक रखी गई, यानी line to line distance two metre और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस है वन मीटर। अब सामान्य डिस्टेंस रखते हैं छह से आठ इंटू छह से आठ मीटर। सामान्य जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है गुआवा में? छह से आठ इंटू छह से आठ मीटर। और इसके कंपेयर में देखो कितनी प्लांटिंग डिस्टेंस रखी गई है। अगर आप इस डिस्टेंस के साथ प्लांटिंग करते हैं तो एक हेक्टर में कितने प्लांट लग जाते हैं? पांच हजार। अगर मिडो ऑर्चार्ड में जाते हैं तो मिडो ऑर्चार्ड में एक हेक्टर में पांच हजार प्लांट है वो लगते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। और ये जो मिडो ऑर्चार्ड सिस्टम डेवलप किया था अमरूद में, वो गोरख सिंह ने डेवलप किया था। किसने डेवलप किया था? गोरख सिंह द्वारा डेवलप किया गया था इंडिया के अंदर। ये इंपॉर्टेंट है, ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है यहां पे। चलें नेक्स्ट, अपने नेक्स्ट है रूट स्टॉक, मूल वृंत। देखो एक तो कोस्टारिका या चाइना गुआवा, जिसको मैंने पीछे बताया था, सीडियम फेडरिचिस्टिल नियम जो है, ये कोस्टारिका गुआवा या चाइनीज गुआवा कहलाता है। ड्वार्फ रूट स्टॉक है, बेहतरीन रूट स्टॉक है, नेमेटोड नहीं लगता है। और अमरूद का जो सबसे खतरनाक रोग है विल्ट है ना, उकट्टा रोग जो जिसको आप बोलते हो, फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम से होता है, वो भी इसके अंदर नहीं लगता। तो अपने को और क्या चाहिए? अमरूद में तो सबसे ज्यादा नुकसान ही किससे होता है? अमरूद में तो सबसे ज्यादा नुकसान ही जनरली विल्ट से होता है, उकट्ठा से होता है, और इसके लिए रेसिस्टेंट है। उसके अलावा डिम्पल, आ, ये एक न्यू रूट स्टॉक है। उसके अलावा जोनेली यूएस आठ, ये भी एक नया रूट स्टॉक है। क्रायोला, क्रायोला ये भी एक नया रूट स्टॉक है। जनरली इसमें आ, पेस्ट है जो कीट है उनसे बड़ा नुकसान नहीं होता है, और कुछ डिजीज जैसे रस्ट वगैरह है इनका भी इसमें बड़ा नुकसान नहीं होता है, क्योंकि इनके प्रति ये टॉलरेंस दिखाता है। अब अपने बात करें वेराइटीज की, तो देखो वेराइटी में बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं एल फोर्टी नाइन, जिसको आप लखनऊ उनचास या फिर सरदार के नाम से भी जानते हैं। लेकिन इससे पहले इलाहाबाद सफेदा पढ़ना जरूरी है, उसके बाद एल फोर्टी नाइन। इलाहाबाद सफेदा है, ये अमरूद की सबसे फेमस वेराइटी है और पूरे इंडिया में या तो इलाहाबाद सफेदा या उसके क्लोन ही देखने को मिलेंगे ज्यादातर। सबसे ज्यादा जो लगाए जाने वाली वेराइटी और उसके क्लोन है वो कौन सी है? इलाहाबाद सफेदा है, सबसे फेमस वेराइटी है, ठीक है। इसमें विल्ट नहीं लगता है, उकट्ठा रोग नहीं लगता है, विल्ट के रेसिस्टेंट होती है ये, ये विल्ट के रेसिस्टेंट है और ब्रोंजिंग के टॉलरेंस है। देखो अमरूद का मुख्य रोग तो कौन सा है? विल्ट है, और मुख्य जो विकार है, डिसऑर्डर है, वो कौन सा है? ब्रोंजिंग, जो जिंक की कमी से होता है। आगे पढ़ेंगे हम, ब्रोंजिंग किसकी कमी से होता है? जिंक। तो ये ब्रिंजिंग, ब्रोंजिंग के लिए तो सहनशील है, टॉलरेंट है, और विल्ट इसमें लगता नहीं, यानी विल्ट के लिए रेसिस्टेंट है और अमरूद की सबसे पॉपुलर वेराइटी है।
अब देखो एल फोर्टी नाइन या एल उनचास जिसको आप सरदार के नाम से जानते हैं, ये जो वेराइटी है वो डॉक्टर जी एस चीमा यानी गंदा सिंह चीमा, डॉक्टर जी एस चीमा और देशमुख ने उन्नीस सौ सत्ताईस में डेवलप की थी। डॉक्टर जी एस चीमा है ना, हॉर्टिकल्चर में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है जी एस चीमा का। तो डॉक्टर जी एस चीमा और देशमुख ने उन्नीस सौ सत्ताईस में इस वेराइटी को इलाहाबाद सफेदा में से सिलेक्शन से विकसित किया था। ये इलाहाबाद सफेदा का ही तो संतति हो गया या नहीं हो गया? इलाहाबाद सफेदा का जो ऑर्चार्ड था उसमें से सिलेक्शन से एल फोर्टी नाइन है वो डेवलप किया गया था, ठीक है। और इसे गुआवा की नेशनल वेराइटी भी कहते हैं, इसे अमरूद की नेशनल वेराइटी भी कहा जाता है। नेशनल वेराइटी ऑफ गुआवा कौन सी है? एल फोर्टी नाइन। जैसे आप पोमग्रेनेट अनार में पढ़ते हैं ना, नेशनल वेराइटी ऑफ पोमग्रेनेट, तो कौन सी पढ़ते हैं? गणेश। वो भी जीएस चीमा की विकसित की हुई है, वो भी किसकी डेवलप की हुई है? जीएस चीमा की ही डेवलप की है। वैसे ही एल फोर्टी नाइन है, ये भी जीएस चीमा की डेवलप की गई है। ये अमरूद की अपनी नेशनल वेराइटी है और ये भी ब्रोंजिंग टॉलरेंस होता है, यानी जो ब्रोंजिंग डिसऑर्डर होता है वो इसमें नहीं नुकसान पहुंचा पाता है। हरीजा, हरीजा जो है ये बिहार की एक पॉपुलर वेराइटी है। पुस्सा सीरीजन मैं आपको बता चुका हूं, ड्वार्फ रूट स्टॉक है, हाई डेंसिटी प्लांटिंग में यूज करते हैं। दो हज़ार चार में आईआरआई न्यू दिल्ली द्वारा डेवलप किया गया है। एन्यूप्लोइडी है, इसमें गुणसूत्र संख्या बाईस की बजाय कितना होता है? चौबीस। और इलाहाबाद सफेदा के अंदर ही इसे रूट स्टॉक के रूप में काम में लिया जाता है, ठीक है। अर्का मर्दुला, जिसमें अर्का लग गया आप अच्छी तरह से जानते हैं, आईआईएचआर से डेवलप होती है। Indian Institute of Horticulture Research Hesaraghatta से डेवलप की गई है। ये भी इलाहाबाद सफेदा के सिलेक्शन से तैयार की गई है और इसके सीड होते हैं वो बहुत सॉफ्ट होते हैं। अर्का मर्दुला है, ये तो गुआवा की वेराइटी है। मर्दुला वेराइटी पूछ ले तो पोमग्रेनेट की है, मर्दुला पूछ ले तो किसकी है? पोमग्रेनेट की है। और पुस्सा मर्दुला पूछ ले तो रेडिश यानी मूली की है। पुस्सा मर्दुला पूछ ले तो किसकी है? रेडिश यानी मूली की है। मर्दुला पोमग्रेनेट अनार की है और अर्का मर्दुला आपके सामने अमरूद की है। ये जनरली सॉफ्ट सीडेड होती है और ड्वार्फ वेराइटी, बोनी वेराइटी है, सॉफ्ट सीडेड होती है, यानी बीज बहुत ही मुलायम होते हैं, जब अमरूद खाते हैं तो एहसास नहीं होता इनका। ललित सीआईएसएस से डेवलप की गई है, Central Institute of Sub Tropical Horticulture Lucknow द्वारा ही विकसित की गई है। राजस्थान में इसको बहुत अच्छे खासे लेवल पर इसको लगाया जाता है। डेवलप सीआईएसएच लखनऊ से की गई है, Central Institute of Sub Tropical Horticulture से डेवलप की गई है और अन्य वेराइटियों की तुलना से उपज भी ज्यादा देखने को मिलती है। स्पेशली अगर मैं बात करूं तो इलाहाबाद सफेदा की तुलना से चौबीस परसेंट आपको उपज है वो ज्यादा देखने को मिल जाती है और प्रोसेसिंग के लिए बहुत बेहतरीन है, प्रसंस्करण के लिए बहुत बेहतरीन है। बाकी वेराइटियां और जो अपने cultivation practice, insect pest disease, storage वगैरह जो है वो अपने नेक्स्ट सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे। इस सेशन में बस इतना ही। वैसे आप लोगों की जो क्लास होनी है वो इवनिंग में पांच बजे तो होगी होगी, लेकिन मेरी क्लास है वो आज पांच बजे नहीं थी, इसलिए मैंने ये क्लास मॉर्निंग में रखी है। Thank you.